स्वागत है आपके कोई नई वीडियो में। तो भाई एक और स्ट्रेटेजी वीडियो में आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो है इसके अंदर जो स्ट्रेटेजी मैं आपके साथ कवर करने वाला हूँ, भाई ये इतनी बढ़िया स्ट्रेटेजी है, आप इसको खुद इस्तेमाल करके देखना। मैं जो आपको समझा रहा हूँ ना इस वीडियो के अंदर, बस आप इस चीज़ को देख लो मेरे भाई, ये बिल्कुल प्योर प्राइस एक्शन स्ट्रेटेजी है। इसके अंदर हम कोई भी इंडिकेटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम सिर्फ प्राइस एक्शन का इस्तेमाल करेंगे, जो मैं आपको अभी बता दूंगा। और आप चाहे क्रिप्टो में करो, फॉरेक्स में करो, या आप इंडेक्स में करो, कहीं भी करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आपको जो मैं समझा रहा हूँ ना, ये आप समझो। हमें ना प्राइस एक्शन देखना है और उसके बेसिस पे हम यहाँ पर ट्रेड लेंगे। भाई इस स्ट्रेटेजी की जो एक्यूरेसी है वो 80% तक है, ठीक है। यानी कि अगर आप 10 ट्रेड लोगे तो 8 ट्रेड के आपके टीपी फॉर श्योर हिट होंगे। क्या है मैं आपको समझा दूंगा। उससे पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा मेरे भाई कि टेलीग्राम के ऊपर आना, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं आपसे करूंगा अभी थोड़ी देर में। पहले आपको मैं बता देता हूं कि ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इसके अंदर बहुत जल्दी 10,000 मेंबर्स होने वाले हैं। यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कॉल्स देता हूँ, लाइक बिटकॉइन की शॉर्ट की ट्रेड दी हुई है जो कि अच्छे खासे प्रॉफिट में है। अगर आपको ऐसी कॉल्स चाहिए तो भैया आप क्या करोगे, आप टेलीग्राम, मेरा जो ये वीडियो है इसका कमेंट बॉक्स खोल लेना, आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा और आके ज्वाइन कर लेना। अच्छा, अब मेरा आपसे एक सवाल है। सवाल ये है मेरे भाई कि मैं सोच रहा हूँ कि यूट्यूब चैनल के ऊपर आपके लिए लाइव स्ट्रेटजी लेके आऊँ, यानी कि लाइव मार्केट में ट्रेडिंग करें हम लोग, ठीक है। क्योंकि मैं यूट्यूब के ऊपर लाइव आने की सोच रहा हूँ और ट्रेडिंग करेंगे, साथ में प्रॉफिट कमाएंगे लाइव एकदम, ठीक है। सो भाई आप बताना आपके लिए कौन सा टाइम, क्या मैं स्टार्ट करूं या ना करूं, पहले तो ये लिख देना। और अगर स्टार्ट करूं तो आगे टाइम लिख देना कि किस टाइम आप लोग फ्री रहते हो, ठीक है। अगर आपका फ्री रहने का टाइम शाम का है तो टाइम लिख देना, दिन का तो टाइम लिख देना। बेसिकली मैं आपसे जानना चाहता हूं कि भाई अगर यूट्यूब के ऊपर लाइव आऊं मैं ट्रेडिंग लेकर, ठीक है, सो किस टाइम लाइव करूं, तो ये टाइम मुझे आपका चाहिए, लिख देना, ठीक है। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। और फ्री टेक्निकल कोर्स आपका भाई आपके लिए लेके आ गया है। अगर आपको बिल्कुल बेसिक से सीखना है कि भैया टेक्निकल क्रिप्टो है क्या, किस तरह से आप चार्ट रीडिंग कर सकते हो, ये जो चार्ट है किस तरह से रीड कर सकते हो, अगर आप ये जानना चाहते हो तो भाई आ जाओ, ये मेरी टेक्निकल सीरीज है। बाकी टाइम ज़रूर बता देना। अब बढ़ते हैं भैया स्ट्रेटेजी की तरफ। आज की जो स्ट्रेटेजी है बहुत इंपॉर्टेंट है और आप चाहो तो 5 मिनट के अंदर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अभी आप देख लो बिटकॉइन का चार्ट है, 5 मिनट का मैंने टाइम फ्रेम लगा के रखा हुआ है। अब मैं, मैं ना आपको प्राइस एक्शन थोड़ा सा समझाने जा रहा हूँ। आपको ना चार्ट के ऊपर ये नोटिस करना है और अगर आपको ये मिलता है तो भैया ट्रेड लो। सबसे पहली बात भाई, सबसे पहली बात ये है कि प्राइस एक्शन क्या होता है। ये जो आपको वेव दिख रही है ना, इसको बोलते हैं, जैसे कि ऊपर से लेके नीचे तक ये एक वेव है, ठीक है। कहाँ से लेके, यहाँ से लेके यहाँ तक एक वेव है। तो ये क्या है, ये एक वेव है, ठीक है।
यहाँ से लेके फिर यहाँ तक एक वेव है, ठीक है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक एक वेव है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक एक वेव है, यहाँ से लेके यहाँ तक अब वेव जा रही है। तो ये आपकी वेव है। पहले तो आप मार्केट में ये जानना स्टार्ट करो कि वेव किस तरह से पकड़ें, ठीक है। वेव क्या है बेसिकली, यहाँ से लेके यहाँ तक जो गिर रही है ना, ये पूरी एक वेव है, डाउन ट्रेंड की वेव है, ये आपकी अप ट्रेंड की वेव है। यानी कि प्राइस जहाँ से लेके जहाँ तक उठ रहा है वो आपकी एक अप ट्रेंड की वेव है, और जहाँ से लेके जहाँ तक गिर रहा है, ठीक है, वो आपकी डाउन ट्रेंड की वेव है। सिंपल है। अब ना आपको ना चार्ट के ऊपर मैं कुछ वेव देखना सिखा रहा हूं, वो वेव्स आप देखना स्टार्ट करो। भाई पहली बात, एक ऐसी वेव आप देखो, एक ऐसी वेव देखो आप मेरे भाई, जो कि अप ट्रेंड से, जैसे कि यहां से पहले यहां तक जा रही हो, ठीक है, फिर जब दोबारा से आए ऊपर की साइड, देखो मैं जो आपको बता रहा हूं ना, अभी मैं चार्ट पर आपको दिखाऊंगा, जो ऊपर को आ रही है ना, तो जहां से गिरनी स्टार्ट हुई थी ना, कम से कम पहले वहां तक आए, ठीक है, फिर एक बार नीचे जाए, लेकिन जो पिछले वाला लो है ना उसको ना तोड़े और बीच में कहीं यहां रुक जाए, रुकने के बाद दोबारा से ऊपर जाए, ठीक है। अब देखो पहली वेव हमारी क्या है, पहली वेव है ये, यहां से लेके इस पॉइंट से लेके यहां तक, ये हमारी वेव वन है। इस तरह से हम वेव को काउंट करते हैं। फिर यहां से लेके जब ये ऊपर जा रही है तो ये हमारी वेव टू है, फिर ये हमारी वेव थ्री है, ठीक है, वेव थ्री है, और ये फिर हमारी वेव फोर है, ठीक है। फोर आ गई ना समझ में। ये पहले मार्केट नीचे गिर रही है एक, दूसरी ऊपर उठ रही है दो, तीसरी नीचे को गिर रही है तीन, और चार ऊपर को जा रही है। पहला तरीका ये है, ध्यान से आप सुनते रहना, स्ट्रेटेजी की मैं आपको पहले बेसिक बता रहा हूं। जहां से आपकी वेव वन स्टार्ट हुई है, ठीक है, और जहां तक गिरी है, ये आपकी वेव वन है। अब वेव टू काउंट करने के लिए ये जो सेकंड वाली वेव है ना, जहां से स्टार्ट हुई थी ना, वहां तक सेकंड वाली वेव जानी चाहिए, जैसे कि यहां से लेके यहां तक गई है, ठीक है, एग्जैक्ट इस लेवल तक गई जहां से स्टार्ट हुई थी, तो हमारी वेव टू हो गई। अब वेव थ्री जानने के लिए एक बात मैं आपको बता दूं, जो हमारा ये वाला लो है ना, ये वाला लो, ये टूटना नहीं चाहिए, बल्कि इससे पहले ही वेव थ्री बन के ऊपर आ जानी चाहिए। ये देखो, ये यहां पर है ना वेव वन का एंड और टू की स्टार्टिंग यहाँ है। जो थ्री वाली वेव है ना, वो नीचे तक नहीं जानी चाहिए, वो बीच में से ही उठ के ऊपर आनी चाहिए, ठीक है। अब आपको वेट क्या करना है भाई, आपको वेट वेट करना है कि ये जो हमारा वेव वन का हाई है ना, यानी कि ये वाला जो लेवल है, ये ये अगर टूट जाता है तो हम यहाँ पर ट्रेड ले लेंगे। टूटने का मतलब ये है, ठीक है। और अगर नहीं टूटता, अगर नहीं टूटता और प्राइस यहीं से दोबारा से एक बार और नीचे जाता है, यानी कि यहीं से प्राइस एक बार और एक बार नीचे चले जाता है, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूं अभी, एग्जाम्पल एग्जाम्पल एग्जाम्पल, रुको आप, ठीक है, यहीं से एक बार नीचे चले जाता है, तो याद रखिएगा ये हमारी वेव कौन सी होगी, one two three four, fifth wave होगी। अब जो हमारी फिफ्थ वेव है ना, वो हमारी ये जो थर्ड वेव का लो है ना, इसको तोड़ना नहीं चाहिए, बल्कि इससे ऊपर ही आ जाना चाहिए, पहले ही ऊपर आ जाना चाहिए, ठीक है। ये हो गई हमारी फिफ्थ और ये हो गई हमारी सिक्स्थ, ठीक है। अगर सिक्स्थ वेव टूटती है तो फिर और अच्छा है, या तो फोर्थ वेव टूटनी टूटनी चाहिए, ये जैसे टूट गई, ठीक है, या हमारी सिक्स्थ वेव टूटनी चाहिए। अगर ये टूटती है मेरे भाई तो फिर हम जाएंगे यहाँ से लॉन्ग की ट्रेड के लिए और स्टॉप लॉस रखेंगे। अगर हमारी फोर्थ वेव टूट रही है तो थर्ड वेव के नीचे, ठीक है, और अगर हमारी सिक्स्थ वेव टूट रही है तो हमारी फोर्थ वेव के नीचे। यहाँ पर समझ में आई आपको? मैं आपको एक बार चार्ट पे दिखाता हूँ, आप देखना खुद, आपको बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़, आपको देखनी ज़रूरी है। सबसे पहली बात एक और बार समझाता हूँ जिनको समझ नहीं आया, फिर मैं आपको लाइव चार्ट के ऊपर दिखाऊंगा, फॉर श्योर 110% आपको समझ में आ जाएगा। पहली बात, एक वेव पकड़ो, वेव मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से पकड़ोगे। पहले एक वेव बनी ये, दूसरी वेव कंफर्म होने के लिए जहां से पहली वेव स्टार्ट हुई है ना वहां तक जाना चाहिए, ठीक है, कंफर्म है वो हमारी। थर्ड वेव हमें देखनी है, थर्ड वेव हमारी जो पहली वाली वेव का लो है ना उसको तोड़ना नहीं चाहिए, बल्कि पहले ही ऊपर आ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गई हमारी थर्ड और ये हो गई हमारी फोर्थ, ठीक है। या तो यहीं पे ब्रेकआउट हो जाए किस चीज़ का, जो हमारी पहली वाली वेव का हाई है, ये तो यहाँ ब्रेकआउट हो जाए तो हम ट्रेड ले लेंगे ऊपर की साइड, ठीक है। या अगर ये ब्रेकआउट नहीं होता और दोबारा से प्राइस नीचे जाता है तो याद रखिएगा जो थर्ड वाली वेव है ना उससे नीचे प्राइस जाना नहीं चाहिए, पहले ही मुड़ जाना चाहिए। और अगर मुड़ जाता है तो ये क्या हो गया हमारा भाई, ये हो गया हमारा एक, एक वेव, कौन सी वेव है ये, one two three four fifth, fifth wave है। और अगर सिक्स्थ वेव में हमारा ब्रेकआउट हो जाता है, जैसे कि यहाँ पर हमारा ब्रेकआउट अभी आपको दिखने वाला है, सो मैं आपको दिखा देता हूँ ब्रेकआउट यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा सिक्स्थ वेव में यहाँ पर हो गया ब्रेकआउट, तो फिर हम ट्रेड लेंगे। अगर सिक्स्थ वेव टूटती है तो हम भाई यहाँ पर स्टॉप लॉस रखेंगे, और अगर फोर्थ वेव टूटती है तो हम यहाँ पर स्टॉप लॉस रखेंगे। टारगेट जितना पहली वाली वेव की लेंथ है ना नीचे तक, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ये हमारा होगा मेरे भाई टारगेट, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये हमारा होगा टारगेट, ठीक है। मैं आपको टारगेट दिखा देता हूँ कितना होगा, पहली वेव से लेके बिल्कुल हाई तक, तो 157 पॉइंट आप यहाँ से लेके 157 पॉइंट लगा लो, यहाँ से लेके जहाँ से टूटी है 157 पॉइंट लगा लो, वहाँ तक हमारा टारगेट हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा यहाँ पर टारगेट। अब मैं आपको चार्ट के ऊपर दिखाता हूँ, सिंपल सी बात है, आप ध्यान से देखना वेव कैसे पकड़नी है मैं आपको बताता हूँ। पहले कोई और भी चार्ट, कोई सा भी चार्ट लगा लो, पाँच मिनट के चार्ट पे बहुत ईजिली दिख जाएगा, ठीक है। वेव पकड़नी है, अब ध्यान से देखना जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपको वेव पकड़नी ही सिखा रहा हूँ मैं। इथीरियम का चार्ट खोल लेते हैं, इथीरियम usdt, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखो ये यहाँ से, यहाँ से लगाते हैं, ये देखो यहाँ पहली वेव यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है, मतलब यहाँ से स्टार्टिंग हो रही है, ये यहाँ से, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट हो रही है, पहली वेव यहाँ से लेके यहाँ तक गई, ठीक है। दूसरी वेव कहाँ पर कंफर्म होगी, पहली देखो यहाँ से, एग्जाम्पल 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 एग्जाम्पल, रुको सब कुछ दिखाता हूँ आपको, कुछ दिखाता हूँ ना, ए, मतलब सिखाऊंगा तो अच्छी तरह से सिखाऊंगा ना मेरे भाई, कुछ ऐसा मिल जाए ना यहाँ पर मार्क करने के लिए।
हम्म, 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 इसको ले लेते हैं। देखो पहली वेव यहाँ से लेके, यहाँ से लेके कहाँ तक, यहाँ तक, डाउन तक, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक डाउन तक। एग्जाम्पल हाँ यही लग ले लेता है, यहाँ से लेके यहाँ तक पहली वेव, ठीक है। अब दूसरी वेव कब होगी, दूसरी वेव काउंट कब से होगी, जब ये वाला लेवल टच हो जाएगा। सो इस पे आगे लगा लो, ये हमारा हो गया लेवल टच, ठीक है। दूसरी वेव यहाँ पर, मतलब एक वेव दो वेव कंफर्म हो गई। थर्ड वेव का आपको मैंने बताया कि इस लेवल से नीचे नहीं टूटना चाहिए, तो थर्ड वेव आ रखी है हमारी यहाँ तक थ्री, ठीक है। फिर आपको क्या देखना है, फ्री थ्री और फिर फोर, फोर में यहाँ पर टू ट्राई, लेकिन दोबारा से देखो प्राइस अंदर आ गया, ठीक है। स्टॉप लॉस हमारा यहाँ है, अगर यहाँ टूट गया तो इसका मतलब ये है कि फोर्थ वेव पे ही हम ट्रेड ले लेंगे। ये वाला हमारा लेवल है, ठीक है, ये वाला लेवल हमारा टूट गया ना, फोर्थ में टूट गया। पहली वेव यहाँ से लेके यहाँ तक वन टू थ्री और फोर ने तोड़ दिया, इसका मतलब स्टॉप लॉस लगा लेंगे हम यहाँ पर इस लो पर, ठीक है। और टारगेट हमारा जो पहला वाला जितना हमारा ये है, जितना हमारा ये आएगा टारगेट, जितना हमारा फर्स्ट की डेप्थ है, ये कितनी है, थर्टी थ्री पॉइंट की है, तो यहाँ से लेके थर्टी थ्री पॉइंट लगा लेते हैं और देखते हैं टारगेट हिट हुआ या नहीं हुआ। तो देखो यहाँ तक हमारा टारगेट होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन अभी तक हमारा टारगेट पे नहीं आया। थोड़ा सा प्राइस ऊपर गया, फिर नीचे आया और फिर हमारा ना लगभग हमारा फिफ्टी परसेंट तक आया, हमारे टारगेट का फिफ्टी परसेंट आया प्राइस बिगर स्टॉप लॉस खाए हुए। और जैसे ही हमारा टारगेट का फिफ्टी परसेंट आया हम बुक करके निकल जाएंगे, या अपना स्टॉप, मतलब अगर आप अपना टारगेट का वेट करोगे तो कर सकते हो मेरे भाई। अभी भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ हमारा, ठीक है, अभी भी देखो लो ये वाला स्टॉप लॉस हमारा हिट नहीं हुआ। मेरे हिसाब से ना एक बार स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पर खत्म हो चुका है, तो स्टॉप लॉस को हम मान लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बेसिकली हमें वेव काउंट करनी है, मैं आपको और दिखा देता हूँ। देखो स्टॉप लॉस भी जाएंगे, टारगेट भी जाएंगे, लेकिन हमारे मैक्सिमम टारगेट जाएंगे, स्टॉप लॉस थोड़े कम जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं अब, यहाँ से प्राइस यहाँ से स्टार्ट करते हैं। अब देखना, ये देखो, ये यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक गिरी वन टू कहाँ पर कंफर्म होगी हमारी, यहाँ पर टू कंफर्म हो ही नहीं रही। अगर हमारी यहाँ पर हो सकती है टू कंफर्म, ये हमारी टू हो गई, ये थ्री हो गई, ये फोर, यहाँ पर हमारी कंडीशन बिगड़ गई। फिर हम यहाँ पर देख लेंगे, ये देखो पहली वेव यहाँ से स्टार्ट करते हैं दोबारा से, ये पहली, ये ये हमारी दूसरी हो जाएगी, टच कर दिया, ठीक है, ये हमारी तीसरी है और चौथी पे हमारा ब्रेकआउट हो गया। ब्रेकआउट होने के बाद हमारा जो टारगेट है, इस वेव का जो हाई है, ये हमारा टारगेट होगा, ये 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 हमारा टारगेट होगा इतना। एग्जाम्पल आपके सामने रख देता हूँ, ये हमारा टारगेट होगा और ये हमारा टारगेट होगा और स्टॉप लॉस कहाँ होगा, ये वाली थर्ड वेव, क्योंकि हमारी फोर्थ वाली वेव ने तोड़ दिया ना, तो हमारी जो थर्ड वाली वेव का लो है वो हमारा स्टॉप लॉस होगा, टारगेट हमारा ऊपर का होगा, जो कि बहुत प्यार से मार्केट ने हिट कर दिया। इसमें हम लॉन्ग की ट्रेड देखते हैं, शॉर्ट की ट्रेड हम बहुत कम देखते हैं।
भाई समझ में तो आ रहा होगा, बहुत सिंपल तरीके से समझा समझा रहा हूँ ना, आ रहा होगा समझ में तो बता देना भाई, मैं दोबारा से कर दूंगा कुछ। ये देखो, ये देखो, पहली वेव यहाँ से स्टार्ट हुई है, यहाँ से लेके डाउन, दूसरी वेव यहाँ पर कंफर्म हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो चौथी वेव ने हमारी यहाँ पर तोड़ने की कोशिश करी, तोड़ा भी, लेकिन फिर क्या कर दिया, फिर हमारा यहाँ पर एक स्टॉप लॉस मार्केट खा गई। तो स्टॉप लॉस दे देंगे मार्केट को, कोई दिक्कत की बात नहीं है। टारगेट बहुत होते हैं, स्टॉप लॉस बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो ये इस चीज़ के हिसाब से देखना आपको। बढ़िया सा एग्जाम्पल दिखाऊंगा, आप दिल खुश हो जाएगा आपका। रुको रुको, आपको बस या तो चार वेव में ब्रेकआउट चाहिए और इसमें लॉन्ग की ट्रेड लेंगे, या आपको पांच वेव में ब्रेकआउट, छह वेव में ब्रेकआउट चाहिए। अगर छह वेव में ब्रेकआउट हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, छह वेव के हिसाब से ले लेंगे। लेकिन अगर हम वेव काउंट करते हुए चलेंगे ना मार्केट में, तो आप देखना बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल बन सकते हो आप लोग। ये देखो यहाँ से लगाते हैं, ये हो गई हमारी फर्स्ट वेव, यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी फर्स्ट वेव हो गई, ठीक है। सेकंड वेव हमारी ये हो गई, क्योंकि यहाँ पर टच नीचे तक नहीं आया, ठीक है। ये हो गया हमारी सेकंड वेव। और क्या हुआ फिर, जो हमारी थर्ड, फिर यहाँ पर फिफ्थ वेव है ना, फिफ्थ वेव ने हमारी फोर्थ वेव के लेवल लोअर को टच कर दिया, जो कि थोड़ी सी हमें मतलब स्ट्रैटेजी के अलग है, लेकिन फिर भी हमें ब्रेकआउट मिला। और ब्रेकआउट मिलने के बाद भी देखो हमारा टारगेट बहुत ईजिली गया। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो गई, लेकिन मैं आपको बता दूं ये दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी मेरे हिसाब से। अगर ये पहले हो जाता ना यहाँ पर तो हम ट्रेड ले लेते, अदरवाइज यहाँ पर हम ट्रेड नहीं लेंगे। या ट्रेड ले भी सकते हो, लेकिन यहाँ पर थोड़ी रिस्की ट्रेड होगी, लेकिन टारगेट आपका रिस्की ट्रेड में भी जाएगा। वेव देखनी अगर नहीं आ रही आपको तो वेव मैं आपको दिखाता हूँ कैसे देखनी है, टेंशन ना लो भाई, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। पाँच मिनट का टाइम है। देखो लाइव मार्केट पे देखें क्या, लाइव मार्केट पे कुछ ट्रेड बनेगी क्या, कोई और टोकन देख लेते हैं, बीएनबी। यार बीएनबी में तो वॉल्यूम नहीं है। ये देखो आप, पहली वेव कहाँ से स्टार्ट होगी, यहाँ से, यहाँ से। क्यों? क्योंकि यहाँ से प्राइस एंड गिरा है, ठीक है। जहाँ तक लोवेस्ट गिरा ना पॉइंट, जहाँ से प्राइस बिल्कुल लोवेस्ट तक दिखे ना आपको, उसका टॉप पकड़ लो, वो हमारी पहली वेव का पॉइंट होगा, ठीक है। सो ये हमारी पहली वेव है, इसको मार्क कर लेते हैं। दूसरी वेव हमारी कहाँ कंफर्म हुई है, दूसरी वेव हमारी यहाँ कंफर्म हुई है, और ये कहाँ तक गई है, ये हमारी मेरे भाई गई है यहाँ तक। देखो ये हमारा हो गई पहली वेव, वन ठीक है, फिर हो गई हमारी टू, क्योंकि टच कर रही है पहली वाली वेव के हाई को, तो टू यहाँ पर होगी। थ्री हमारी ये है, क्यों? क्योंकि इसने क्या करा है, इसके हाई को मेंटेन करा है। फिर फोर्थ में हमें यहाँ पर ब्रेकआउट मिल गया। हम क्या करेंगे मेरे भाई, हम अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे यहाँ और टारगेट रखेंगे ऊपर की साइड के, और टारगेट देख लो कितने ईजिली मार्केट में जा रहे हैं यहाँ पर, और अभी गया नहीं है, जाएगा भी, देखना भी आप, ये देखो यहाँ से लेके, तो टारगेट हमारा यहाँ तक है। आप किस तरह से इसमें ट्रेड बना सकते हो दिखाता हूँ मैं आपको। लॉन्ग की ट्रेड बनेगी यहाँ से लेके, स्टॉप लॉस बिल्कुल लो, ठीक है, और टारगेट बिल्कुल कहाँ तक, टारगेट हाई तक, ये सो ये हमारा टारगेट होगा। और अगर टारगेट पे देखोगे तो हमारा यहाँ तक आ भी चुका था, अब दोबारा से हमारा ब्रेक इवन पॉइंट पर आ गया, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी भी वेट करेंगे हम, दोबारा से टारगेट हमारा यहाँ पर जा सकता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आया होगा। बेसिकली वे भी काउंट करनी है और कुछ करना नहीं है। कोई और कॉइन लगा देता हूँ मैं, बहुत बढ़िया काम करता है मेरे भाई, स्ट्रेटजी है, अच्छी स्ट्रेटजी है, और ये प्राइस एक्शन बेस्ड है, ये कोई रियल रियल स्ट्रेटजी है, प्राइस एक्शन बेस्ड है। ये प्राइस सिर्फ ऐसा आपको देखना है। एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे लोवेस्ट पॉइंट ये है, ठीक है, इसका हाई देखो कहाँ से स्टार्ट हुआ होगा, यहाँ से, ठीक है। सो पहला, फिर दूसरा कहाँ टच आया है, दूसरा टच आया है यहाँ पर, दूसरा, ठीक है, और वन, ठीक है, और फिर है हमारी टू यहाँ पर आएगी, थ्री यहाँ पर होगी, फोर्थ में ब्रेकआउट नहीं मिला। अब हमारी फिफ्थ, फिफ्थ वेव बननी है, लेकिन हमारी टू से नीचे चली गई। इसका मतलब क्या है कि हमारा यहाँ पर अगेन प्राइस एक्शन बिगड़ गया। अगर ये यहीं से दोबारा से घूम के ऊपर चले जाता ना इस लो से पहले ही, तो फिर हमारा प्राइस एक्शन कायम रहता and we are going for up trend. लेकिन यहाँ पर हम, यहाँ पर हम फंस जाएंगे अगर हमने यहाँ पर ट्रेड ली तो, तो यहाँ पर हम ट्रेड लेंगे नहीं, ठीक है भाई। बेसिकली मैं आपको एक और बात बताता हूँ, ऐसी वे पकड़ो, पहले तो किसी प्राइस चार्ट पे सबसे लोवेस्ट पॉइंट पकड़ो, उसका हाई पकड़ो, ठीक है, यहाँ से लेके वन टू कब होगा, जब इसका हाई टच होगा, टू ये हो गया टू, जब इसका हाई टच हो गया। थर्ड वाली वेव पहली वाली को नीचे की साइड नहीं तोड़नी चाहिए, थ्री, या तो फोर्थ में ब्रेकआउट हो जाए इस लेवल का, अच्छी बात है, स्टॉप लॉस यहाँ लगा लेंगे। अगर फिफ्थ बनती है तो जो हमारी थर्ड का लो है उसको टच नहीं करना चाहिए, और सिक्स्थ हमारा ब्रेकआउट कर देगा तो हम यहाँ पर ट्रेड ले लेंगे और यहाँ पर रख लेंगे स्टॉप लॉस। टारगेट हमारा जितना इसकी बीच के गैप है उतना हम ऊपर की साइड टारगेट रख लेंगे, ठीक है। तो चार्ट पे देखना स्टार्ट कर दो। Guys thank you so much, उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको स्ट्रेटेजी समझ में आई होगी। समझ में आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल के साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाना। क्रिप्टो करेंसी जिंदाबाद, क्रिप्टो मार्केट जिंदाबाद, क्रिप्टो इन्वेस्टर जिंदाबाद।
Recording stopped.